हेले रिवान स्वागत आप एक नए वीडियो में आज आपको अपडेट दिखाएंगे जो भी हमारा ट्रेंडिंग में है द्वारका एक्स्ट्रेस वे अभी मैं हूं सेक्टर 23 द्वारका में और यहां से मैं आपको इसका अपडेट दिखाता हूं यह पहले गूगल पे यह देखे यह है दिल्ली हर्याना का बार्टल जहां टोल प्लाजा बनाए गया है यहां से दिल्ली की साइट आगर चलते हैं पर्तल चोप यह सामने और यहां से क्टर 22 यहीं से शुरू होता है द्वारका एक्स्ट्रेस में और मैं यहां से लेकर आपको इसका अपडेट द जाने वाली साइट लेकिन अभी सभी विकल्स एकी साइट जा रही है क्योंकि वह अभी इन्होंने शायद शुरू नहीं की है तो एकी साइट से सभी विकल्स जा रही हैं क्योंकि कुछ गाड़ीयां यहीं से गई हैं तो मैं यहां से इसमें स्टार्ट किया काम अभी काफी इसमें बचे वे हैं, फिनिशिंग वाले तो लोग लगे वे भी, बीच-बीच में आपको दिखाई देगा इसमें काम अभी होते हुए, काफी हाइट पे ही फ्लाइवर, जिस पे भी हम है, वहला फ्लाइवर के ऊपर फ्लाइवर आएए, जो एविया 2 है, उसके ऊपर आएए यह वहला फ्लाइवर द्वार का एक्स्ट्रेस वे दिल्ली सेक्शन, पहली राइड है इन फ्लाइवर के ऊपर, यह देखे है यह NH48 की साइट जाते वे यह फ्लाइवर चालू है, और यह मैं अभी जिस साइट से आया हूँ, द्वार का सेक्टर 22 सेज की साइट से अलब इन फ्लाइवर की हाइट आप देखें कितनी ज्यादा हो जाती है, फ्लाइवर के ऊपर फ्लाइवर अलगे, यह experience दिल्ली में first time होगा, Metro तो हमने देखी है, फ्लाइवर के उपर से जाते हैं लेकिन वेहिकल्स इतनी हाइट पे चलेंगे, यह first time है यह एक रोड चालू है, यह कभी चालू नहीं है, यह देखिए, IACC द्वार का कितना अच्छा व्यू यहाँ से, क्योंकि यहाँ ड्राउन तो फ्लाई हम कर भी नहीं सकते इस एरिया में, और यहाँ देखिए सामने लिखा हुए, Urban Extinction Road 2nd, 344 M, मतलब द्वार का Expressway के अंडर में बंद रहा है, लेकिन नाम इसका UER2 ही रखा है, बनला छोड़ा है भी, ठीक है, यह बहुत अच्छा लगा, यह देखिए, सामने मेंशन किया रहा है यह भी फ्लाइवर के ऊपर फ्लाइवर है, यह देखिए बहुत शानदर विए, बहुत शानदर विए अब यहां से मैं चलूँगा गुडगाओं की साइड गुडगाओं, गुलुग्राम जैसा आपको ठीक लगे बहुत शांदर एक्सपिरिंस यहां से बिलकुल सीरा जाएंके तो हम डिलि-हदियाना के बाउठ ञाँ लेकिन मैं यहां से मलब नहीं जाँगे एस जादा लॉग साइड क्योंकि åब हमचलेंगे यहां से । key मिनश 48 के साइड जहां से टनल स्टार्ट होते हैं, विजवासन वाला जो रेल वेंडर वेज है, यह फ्लाइवर अभी इंकंप्लेट है, कुछ हिससाइस का, अभी तो का हैसरे सब आने जाने वाले लोग कनफ्यूर ना है कि कौन? कहां से जाना है, किसको कहां से जाना है, तो इस तवर जैसे रोंग साइड आते हुए दिख जाएंगे, हो जाएगा ही, कुछ निनों में समझ जाएंगे, क्योंकि अब फोई भी रोड कहीं से भी बंद क जैसे कुछ जंगें ऐसी हैं जहां इन्होंने भी बेरिकेट्स अभी भी लगाईवे हैं यह फ्लाइवर यहां डाउन आ गया है और हाँ यही लोकिशन सामने देखिए विजवासन इसको क्रॉस करने के बाद जो हमारा टनल्स वाला पार्ट है वो शुरू हो जाता है मोदी जी कल उन्हीं टनल्स से ही आये थे लेकिन टनल्स को अभी बंद किया है सामने देखिए तिल्कुल बंद किया है कोई भी वीकल जाने का इसमें दास्ता भी नहीं है तो हम यहां से वापिस चलते हैं गोडगावा की साइड में जो बाॉडर एरिया है जहां टूल मेरिक्विट्स लगागे से भी एक गाड़ी लायक ही जगह छोड़ी है कि जब चाहिए इसको बंद कर सकें और अभी कोई भी वीकल आपको किसी भी साइड दिखाई दे सकता क्योंकि अभी नहीं समझ में आता कि उन्होंने कई जगह से बंद किया है तो मजबूरी भी हो ज प्रस्विक ही जाइड थो भी असली यही है में जो हमें दिल्ली हर्याना के बार्टर पर लेके जाएगा वापी समीची जगह आ गए यह देखिए पोर्टल मीम देखिए कितना बड़ा यहां पर बनावा है आठ लेन के उपर उचाई भी कितनी ज्यादा है कमाल है कितना बड़ा है यहां हम पहुचने वाले हैं दिल्ली हर्याना के बार्टर पर यह देखिए जो सामने फ्लाइवर है और इसे मैसे नीचे अंडर पास ही पनाया हुए नजवगड और कापा सेड़ा रोट के लिए और जाइटर लेने के लिए इस्तमाल में आया गए यह फ्लाइवर और उसक है यह है अपना दिल्ली हर्याना का बॉर्टर जहां पे बनाया जाएगा या बना दिया गया है टूल प्लाजा यही हमें पार्ट था जो कि missing था अदर्वाइज हरियाना वाले भी 11 km पर गाड़ियां चल सकती थी, बेशक सर्विस रोड पर चलती थी, सेम ऐसे दिल्ली वाले हिस्से में भी जो सर्विस रोड हो बड़े अच्छे बने वे, उन पर भी गाड़ियां बड़े स्मूत भी चल रही थी, सब दिल्ली से और हरिया जाना की साइट जाने के लिए, और गाओं की साइट जाने के लिए अभी यहां से रास्ता नहीं था, तो इसकी इन्योग्रेशन के बाद ही खोल लिए गया है, यह ट्रोल प्लाजास यहां मनाए गए है, इसकी फिनिशिंग में लगे वे, अहां एक खास न्यूज हो रहे है जो मैंने सुबह न्यूज पेपर में दीखी दी, न्यूज मतलब 12 मार्च की न्यूज में, कि एक हफते दर ये वाला इससा फ्री है, मतलब ये लगा लो कि एक हफते बाद यहां टोल लगना शुरू हो जाएगा, जैसा न्यूज में है, एक हफते बाद नहीं लगे, दो कुछ अनलोग टोल कम नहीं होगा, सामने ये एक्सप्रेस्वे पे जाने का रास्ता, वहां भी इन्होंने ऐसे बेरिकेट्स लगाई वे, गाड़ी पूश के जने दे रहे हैं, इसका मैं आपको उपडेट, इससे नेक्स वीडियो में दिखाता हूँ, एक्सप्रेस्वे व काड़ को दिखाते हूए. झाल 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 के जने एक्सप्रेस्वे वे वीडियो में देले का रहे हैं, आपको दिखाते हूए.